Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो स्टार्ट करते हैं Ex.11.1 से क्वेश्चन नंबर 4, ठीक है, line and angles. So question number 4 is saying find the value of the x in each of the following figures given below. दो फिगर्स दे रखी हैं, उनमें से x की वैल्यू फाइंड करनी है, राइट। सो देखो हमारी स्ट्रेटेजी क्या रहेगी, ये एक लाइन है, लाइन पे कितने angles बन रहे हैं, एक 80 डिग्री बन रहा है, एक x बन रहा है। सो ये आपस में दोनों मिलके क्या बना रहे हैं, लीनियर पेयर बना रहे हैं। और दो एंगल जो लीनियर पेयर बना रहे हैं उनका सम कितना होता है, 180 डिग्री। तो हम क्या लिखेंगे, x plus 80 degree is equal to 180 degree. Reason क्या है, लीनियर पेयर। ओके, तो क्या होगा, x की वैल्यू हमें फाइंड करनी है 180 डिग्री, ये राइट हैंड साइड जाके क्या हो जाएगा, माइनस 80 डिग्री, ठीक है। So x will come 100 degree. So linear pair में दो, अ, जो भी angles होते हैं उनका सम होता है 180 डिग्री लिखकर आप x की वैल्यू फाइंड कर सकते हो, ठीक है। सिमिलरली ये, अ, अनदर आपको फिगर दे रखी है जिसमें एंगल नहीं दे रखा, three x and two x दे रखा है। It means जो भी x की वैल्यू आएगी ना उसका 2 टाइम्स ये वाला एंगल का पार्ट होगा and three x this angle होगा। तो इसको कैसे करेंगे, three x and two x को ऐड कर देंगे। So three x plus two x, इन दोनों को मिलके भी क्या बनेगा, 180 डिग्री, ठीक है। So three x plus two x कितने हो गए, five x is equal to 180 degree. So x क्या आएगा हमारा, 180 डिग्री अपॉन 5। तो इसको हम कट करेंगे, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, सिक्स, थर्टी सिक्स डिग्री आएगा हमारा x की वैल्यू, ठीक है। सो टू एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, टू एक्स में वैल्यू भरते हैं हम, two x is equal to two into x की वैल्यू फिल करी 36, तो क्या बन गया हमारा 72 डिग्री। ओके, अब है थ्री एक्स, थ्री एक्स क्या है, three into thirty six degree, तो ये क्या बनेगा, थ्री सिक्स थ्री ज़ा eighteen, nine, one hundred and eight degree. So three x की वैल्यू आ गई हमारे पास 108 डिग्री, टू एक्स की वैल्यू आ गई हमारे पास 72 डिग्री। जब इन दोनों को आप ऐड करोगे ना तो इनका सम 180 डिग्री आएगा, ठीक है। करके देखते हैं, eight plus two ten, eight and one, ठीक है। इस तरीके से आप कोई भी ये फाइंड कर सकते हो कि कितनी वैल्यू है x की। Okay, thank you. Let's start its third part. So इसमें क्या किया है, एक लाइन पे बहुत सारे angles दिए हैं, 1 2 3 4, और उनकी वैल्यू x के रिलेशन में दे रखी है two x, three x, two x and three x. ये थोड़ा कन्फ्यूजन के लिए दिया है, अदरवाइज ये बहुत सिंपल है। हमें बस ये याद रखते हैं कि एक लाइन पे बने हुए सारे angles का सम किसके बराबर होता है, 180 डिग्री के बराबर होता है, ठीक है। सो जब वो 180 डिग्री के बराबर होगा तो हम इसको ऐड करके इज इक्वल टू 180 लेके x की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, फिर two x and three x की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। Let's start. सो हम लिखेंगे Sum two x plus three x plus two x plus three x is equal to one eighty degree. और इसे लिखेंगे दे आर सप्लीमेंट्री एंगल्स, ठीक है। और फिर इन सबका सम कर लेंगे, two x plus three x five x, five x plus two x seven x, seven x plus three x is equal to ten x is equal to one eighty degree. So x की फाइंड करने के लिए कैसे करेंगे, वन एटी डिग्री, ये मल्टीप्लिकल के मल्टीपल के रिलेशन में है लेफ्ट हैंड साइड, तो राइट हैंड साइड आके डिविजिबल हो जाएगा। जीरो से जीरो कट हो गया, आंसर आ गया एटीन। एक्स की वैल्यू क्या आ गई, एटीन। अब टू एक्स की फाइंड करेंगे, two into x eighteen is equal to thirty six degree. Three x की वैल्यू फाइंड करेंगे, three x is equal to three into eighteen. ये दिया नहीं है आपको, लेकिन अगर आपसे पूछते हैं तो आप इस तरीके से बता सकते हो सॉल्व कर कर, अदरवाइज जस्ट आपको एक्स की वैल्यू बतानी थी, ये वाला आंसर। अगर पूछते हैं तो थ्री एक्स की वैल्यू क्या आएगी, eight three ज़ार twenty four, fifty four degree. So this will come thirty six, fifty four, thirty six, fifty four. ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।